Hi guys, this is Alia Bhatt. You're watching Expose India. Keep watching.
Supreme court के ऐतिहासिक फैसले के बाद देश में तमाम राजनीतिक दलों ने अपनी अपनी रणनीति बनाना शुरू कर दी है, जिस पर अब बयानबाजी के दौर भी शुरू होंगे। धीरे धीरे राजनीति गरमाएगी, सियासत आगे बढ़ेगी, लेकिन इस ऐतिहासिक फैसले के बाद जहां रामलला को 2.77 एकड़ जमीन मिल गई है, अब वहां राम मंदिर बनने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने अपना निर्णय दे दिया है। इस पे केंद्र सरकार तमाम तैयारी शुरू कर चुकी है, लेकिन इस पर राजनीति किस दिशा में आगे बढ़ेगी और इस पर ज्यादा बात करने के लिए हमारे साथ यूपी कांग्रेस के अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू जी मौजूद हैं। हम उनसे पूछेंगे कि आखिरकार कांग्रेस के राष्ट्रीय नेतृत्व पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के द्वारा जो अयोध्या का ताला खुलवाया गया था, उसके बाद की सियासत और आज की सियासत में कितना अंतर देखते हैं और कांग्रेस का वर्तमान समय में क्या स्टैंड है इस निर्णय पर। क्या लगता है सर, क्या निर्णय दिख रहा है आपको, किस तरीके से दिख रहा है ये निर्णय और क्या इसके आगे राजनीति कांग्रेस देख रही है?
माननीय उच्चतम न्यायालय के निर्णय का हम सम्मान करते हैं और इसे किसी जय और पराजय से नहीं लिया जाना चाहिए। हमें उम्मीद है यह फैसला लोगों के फासले को मिटाएगी। निश्चित संविधान के मूल आस्था पर अपना विश्वास व्यक्त करते हुए हमारी प्रदेश की जनता से अपील होगी कि एकता, भाईचारगी, आपस में एकजुटता कायम रहे, यही मेरी प्रदेश की जनता से अपील होगी।
एक बड़ा जो निर्णय आया है उसमें साफ कहा गया है कि जिस तरह मक्का दुबई में मुस्लिमों के लिए पवित्र है, उसी तरह अयोध्या राम मंदिर के लिए यूपी के लिए और हिंदुओं के लिए एक आस्था का प्रतीक है। ये निर्णय किस दिशा में जाता दिख रहा था आपको? ये इसका निर्णय का लब्बोलुआब क्या लग रहा है आपको? राजनीतिक मायने इसका कुछ निकल रहा है क्या?
देखिए, भगवान राम सबके मन में बसे हैं, सबके हृदय में हैं और निश्चित इस फैसले को किसी के जीत और हार से नहीं लिया जाना चाहिए। हम संविधान पर मूल आस्था व्यक्त करने वाले लोग हैं, संविधान की भावनाओं के साथ चलने वाले लोग हैं। अगर माननीय उच्चतम न्यायालय ने अगर कोई फैसला किया है तो हम उसके निर्णय का सम्मान करते हैं और हम माननीय उच्चतम न्यायालय के निर्णय के साथ हैं।
निर्णय के साथ हैं, लेकिन हिंदुओं की आस्था और जो एक बड़ा जनसैलाब जिसको कहा जाए, जिसके सहारे कई दलों ने राजनीतिक पारियां भी तय की अपनी, कई लोगों ने पूरे देश में एक मॉब तरीके से बनाया कि हाँ ये एक बड़ा फैसला है और इस तरीके से है, लेकिन अयोध्या शांत है, उत्तर प्रदेश भी शांत है, लगभग अभी तक कहीं कोई ऐसी सुगबुगाहट देखने को नहीं मिली है। कांग्रेस क्या अपील करना चाहेगी लोगों से कि किस तरीके से वो इस फैसले को देखें?
मैं पुनः इस प्रदेश की जनता से अपील करूंगा कि संविधान की मूल भावनाओं पर आस्था व्यक्त करते हुए मेरी अपील होगी कि भाईचारगी, एकता, एकजुटता और आपसी सौहार्द बना रहे, यही मेरी प्रदेश की जनता से अपील होगी।
धन्यवाद। ये थे अजय कुमार जी, जिनका साफ कहना है कि यूपी कांग्रेस आम जनता से यही अपील करेगी कि इस फैसले को सबकी जीत और सबकी हार न समझा जाए, इसे देश की जीत समझा जाए और इस फैसले का पूरी तरीके से सम्मान होना चाहिए। कैमरा पर्सन राजकुमार के साथ मैं विजय त्रिपाठी, Expose India, लखनऊ।